Welcome to Auto Tech in Hindi and आज का हमारा वीडियो रहने वाला वो रहने वाला है एंड्रॉइड स्टीरियो से बेस कैसे निकालता है, निकालना है अच्छा साउंड कैसे निकालना है, उस बारे में ये वीडियो रहने वाला है। पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया था एंड्रॉइड स्टीरियो से बेस कैसे निकालना है। अब जो मैं आपको बताने वाला है एंड्रॉइड स्टीरियो से बेस और अच्छा साउंड कैसे निकालना है, क्योंकि यार बहुत से लोग जो है एंड्रॉइड स्टीरियो लगा लेते हैं बट उनमें जो है वो अच्छा साउंड नहीं आ पाता, मेनली बेस नहीं आ पाता और हमको एम्प लगाना पड़ता है, हम अच्छे कंपोनेंट लगा लेते हैं बट उसमें से साउंड जो है अच्छा नहीं आ पाता, बेस तो निकल ही नहीं रहे, निकलता ही नहीं है, कुछ भी निकलता नहीं है। तो इसका सोल्यूशन जो है मैंने ढूंढ लिया है और ये वीडियो ज़रूर अंत तक देखिए ताकि आपको यह पूरी सेटिंग कर पाए आप, इक्वलाइजर की हो या फिर स्टीरियो की हो, पूरी सेटिंग मैं बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो वीडियो को ज़रूर अंत तक देखिए। अब हम चलते हैं एंड्रॉइड स्टीरियो की तरफ और मैं बताता हूँ आपको क्या क्या आपको करना है। तो दोस्तों ये है एंड्रॉइड स्टीरियो। तो यार मैं आपको इसमें सेटिंग बताने वाला हूँ कि क्या क्या करना है आपको। इक्वलाइजर की सेटिंग मैं अभी बताने वाला हूँ बट वीडियो के अंत में बताऊंगा ताकि आपको जो है वो उतना कन्फ्यूजन ना हो। तो सबसे पहले हमको जाना है कार सेटिंग में, उसके बाद जाना है फैक्ट्री सेटिंग में। यहाँ पे ओपन नहीं होगा तो आपको डालना है eight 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 eight, okay करना है। ज़ीरो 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 भी हो सकता है, वन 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 भी हो सकता है, वन टू फोर ये हो सकते हैं। तो चार होते हैं, एक तो फोर टाइम्स एट या फिर वन टू थ्री फोर या फिर फोर टाइम्स वन, ये हो सकते हैं। अब क्या करना है, अब जाना है आपको, तो ये तो हो गया। अब आपको जाना है यूएसबी सेटिंग में, ठीक है, यूएसबी सेटिंग में चला गया। यहाँ पे ऑडियो आ गया होगा, ठीक है। ऑडियो में आप देख सकते हैं यहाँ पे है ओरिजिनल सेटिंग जो कि वहाँ पे नहीं दिखती। यहाँ पे मैंने बेस करके रखा है फुल, तो ये आप देख सकते हैं। अगर यहाँ से मैं बेस गायब कर दूंगा तो वहाँ पे बेस नहीं आएगा। आप वहाँ का बेस को कितना भी जो है बढ़ा लो, मैं साउंड तो नहीं सुना सकता क्योंकि यार एनसीएस का सॉन्ग मैं बजा रहा हूँ तो कॉपीराइट आ रहा है, तो उस वजह से जो है वो मैं साउंड तो नहीं सुना सकता हूँ। और ये हम देख सकते हैं, तो यहाँ का कम नहीं हुआ, आप देख सकते हैं ये इक्वलाइज़र कम नहीं हुआ, मैंने वो पूरा कम कर दिया। तो यार वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। हम क्या करते हैं एंड्रॉइड स्टीरियो ले लेते पर वहाँ पे नहीं जाते, तो वो चीज़ रहती है कि वहाँ से जो है बेस बढ़ता है हमारे स्टीरियो का, तो वो चीज़ आपके स्टीरियो में होनी चाहिए। अगर नहीं रही तो यार फिर मुश्किल है आपके स्टीरियो में बेस पर 90% स्टीरियो में ये होता है। अगर आप जाएंगे यूएसबी सेटिंग में, आपको ऑडियो में जाना है, यहाँ से बेस आपको फुल करना है, बेस बढ़ जाएगा और बहुत ही जो है बहुत ही गजब का बेस आता है और आपको सबवूफर की ज़रूरत नहीं होती है। ये तो हो गया यार। और यहाँ से आप ट्रबल भी बढ़ा सकते हो, जो ट्रबल है वो भी आप बढ़ा सकते हो अच्छे तरीके से और अच्छा आता है। बट मैंने मीडियम रखा है, मेरे को ट्रबल ज़्यादा नहीं चाहिए, मेरे को बेस ज़्यादा चाहिए, तो मैंने बेस ज़्यादा करके रखा है। तो ये सेटिंग बहुत कम लोगों को पता है जो मैंने बताई है, और बहुत कम लोग जानते हैं कि यार ये होता है। और अब जो है मैं इक्वलाइज़र की सेटिंग आपको बताऊँ कि, तो कि क्या करना है इक्वलाइज़र में कि आपको जो है अच्छा बेस मिले। हम जाते हैं साउंड सेटिंग तो होगी, अब हम गए साउंड सेटिंग में, ठीक है। तो इक्वलाइज़र आपके सामने है, अलग अलग कार में अलग अलग हो सकता है। तो यार ये एक चीज़ आप ध्यान में रखिए, लेफ्ट साइड का जो है ये पोर्शन रहेगा बेस वाला, जो लो फ्रीक्वेंसी दिख रही है आपको, ठीक है, जो लो फ्रीक्वेंसी दिख रही है वो है बेस। तो उसे आप बढ़ाते हो तो बेस बढ़ेगा, बट मैंने वहाँ से फुल करके रखा है तो मेरे को मीडियम मीडियम ही रखना है, क्योंकि मैं बहुत बहुत ज़्यादा फुल कर दूंगा तो वो साउंड जो है अच्छा नहीं आएगा, बहुत ज़्यादा बेस आ जाएगा। मिड जो है वो होता है अपनी यार आवाज़ होती है और थोड़ा सा बेस भी उससे डिपेंड करता है। अगर आप मिड को बढ़ाओगे आपका बेस का जो है वो कम हो जाएगा। मिड को जितना कम मीडियम रखोगे तो बेस अच्छा आएगा। हाई फ्रीक्वेंसी मतलब होता है ट्रबल। तो आपको क्या करना है, अगर आपका स्टेरियो जो है ऐसा है तो ये सेटिंग ठीक है। अगर यहाँ पे कुछ भी लिखा नहीं है लो वगैरह वगैरह वगैरह, सिर्फ नंबर दिए गए हर्ट्स में, तो यार जो इधर साइड के जो नंबर्स है उसे फुल कर दीजिए, ऊपर कर दीजिए, और जो मिड वाले हैं उसे मिड में रखिए, और जो हाई वाले उसे फुल भी आप ऊपर भी कर सकते हो या फिर मीडियम पे भी रख सकते हो, आपको अच्छा साउंड मिलेगा। तो ये चीज़ तो आपको करनी है, ठीक है। ये जो है लेफ्ट साइड वाला मतलब लो फ्रीक्वेंसी जो दिख रही है उसको जो आपको हाई रखना है, और नंबर जो रखने हैं वो कम रखने हैं, क्योंकि लो फ्रीक्वेंसी जो है वो कम नंबर में ही अच्छी अच्छी बजती है। मतलब बेस जो है आपको लो, देखिए आप 80 होता है, 120 होता है, इसको आपको रखना है कम। ये जो है बढ़ता है, मैंने वन पे रखा है और और सिक्सटी पे रखता है रखा है, तो वो ये आपको कम रखना है लो फ्रिक्वेंसी को, तब भी जो है आपके कार में अच्छा बेस और अच्छा साउंड आएगा। अगर आपको बेस ही चाहिए तो, वोकल चाहिए तो वोकल जो है हाई फ्रिक्वेंसी आपको आप बढ़ा सकते हो तो वो अच्छा आएगा ही आएगा। अब ये तो तरीका हो गया है यार, कोई भी इक्वलाइजर हो आपको क्या करना है, लो फ्रिक्वेंसी आपको दिख रही होंगी, आपकी इसमें है लो फ्रिक्वेंसी तो आप बढ़ा सकते हो। इससे पहले जो उपाय बताए वो तो बेस्ट है, उससे तो बहुत बढ़िया बेस आता है। ये उपाय ये है कि यार ऐसा इक्वलाइजर हो तो ठीक है, ऐसा इक्वलाइजर नहीं हो तो आप ये कर सकते हो, लेफ्ट हैंड साइड वाला जो रहेगा वो लो फ्रीक्वेंसी ही रहेंगी, और मिड वाली जो मिड रहेंगी, हाई वाली जो है वो राइट साइड में ही स्टेरियो के रहेगी। अब ये तो हो गया, ये भी करने के बाद आपकी गाड़ी में बेस नहीं आया तो आपको जो है स्टेरियो जो है फॉर्मेट करना है। अगर उसके बाद भी नहीं आया तो यार आप समझ लीजिए कि यार आपके स्टेरियो में जो है प्रॉब्लम है, आ, आपके स्टेरियो बेस नहीं निकाल पाता। अगर और आपको एक ट्रायल लेना है कि यार बेस में क्यों नहीं आ रहा, तो आप एक बार वायरिंग चेक कर सकते हैं, स्टेरियो की जो कपलर है वो अच्छे क्वालिटी का डाल सकते हैं, तो आपके जो है वो कार में जो है बेस आ सकता है। तो ये जो है वो तरीके हैं बेस लाने के, इससे बढ़िया तरीका कुछ भी नहीं है अच्छा साउंड लाने का, क्योंकि मैंने बहुत सी सेटिंग बताई, मैंने आ, ये सेटिंग बता दी है। यहाँ से आप जो है बेस बढ़ा सकते हो यूएसबी सेटिंग से, यहाँ पे पूरा साउंड जो है आप कंट्रोल कर सकते हो, ये बहुत कम लोगों को पता है। यहाँ से पूरा जो है आप साउंड कंट्रोल कर सकते हो। और इक्वलाइजर के मैंने बारे में बता दिया कि यार लो, मिड और हाई फ्रिक्वेंसी क्या होती है। लो फ्रिक्वेंसी मतलब हमारा बेस होता है, वो हम मैं बढ़ा दूंगा तो बेस बढ़ जाएगा। वो मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था और लाइव जो है वो साउंड भी सुनाया था, वो आप देख सकते हो। लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा। तो कोई भी कमेंट करना हो या फिर सवाल हो तो ज़रूर जो है लिखिए, मैं आपको आंसर ज़रूर दूंगा। और एक भाई ने मेरे को पूछा था यार क्या करना है मेरे स्टूडियो में, तो मैंने बता दिया। एक तो आप वहाँ पे जाके फैक्ट्री सेटिंग में जाके कर सकते हो, बेस को बढ़ा सकते हो, जो मैंने दिखाया पहले, एक बार और दिखा देता हूँ। यहाँ पे बेस आपको बढ़ाना है, वो आप कर सकते हो। सेकंड चीज़, आपको इक्वलाइज़र ऐसे सेट करना है जो मैंने सेट किया है, जो मैंने सेट किया है। आपको लो फ्रिक्वेंसी को हाई करना है, बट मैंने हाई करके नहीं रखा, मैंने वहाँ से बेस बढ़ाया। तो थर्ड, प्लेयर को फॉर्मेट कर लीजिए, आपको अच्छा साउंड मिल जाएगा। वो तो सबसे बेस्ट उपाय जो है मेरे को लगता है प्लेयर को फॉर्मेट करना। आ, बहुत बार क्या होता है यार, कुछ हम न्यू प्लेयर लगाते हैं तो वो बेस नहीं निकाल पाता, तो प्लेयर को एक बार फॉर्मेट कर लीजिए, वो अच्छा बेस या फिर अच्छा साउंड जो है वो डिलीवर ज़रूर कर देगा। बट उसमें जो उतना बेस नहीं होगा, बट बेस निकलेगा, ठीक है। बेस अगर आपको बढ़ाना तो यही मैंने जो है तरीके बताए वो बेस्ट है। तो ये था मेरा वीडियो, कैसा लगा ज़रूर बताइए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए मेरे चैनल को।